ओके, तो लास्ट लेसन में हमने देखा कि ऑब्जेक्ट्स हम किस तरह JavaScript में क्रिएट करते हैं और उसकी प्रॉपर्टीज़ को आ, किस तरह एसोसिएट करते हैं according to that object. Now next topic हमारा ये है कि JavaScript में कमेंट्स क्या होते हैं। कमेंट्स बेसिकली वो कोड होता है जो कि आपने नॉट एबल टू रन कर दिया होता है और उसमें आपने लाइंस को बेसिकली डिसेबल किया होता है जो कि शायद आप समझते हो कि काम आएंगी, बट फॉर नाउ आपने उसको डिसेबल किया हुआ है। तो जैसे हमारे पास ये तीन लाइंस लिखी हुई हैं, कंसोल डॉट लॉग, हम यहाँ पे जाते हैं और यहाँ पे दो स्लैशेस लगा देते हैं। अब ये दो स्लैशेस से देखें रंग चेंज हो गया है यहाँ पे इस लाइन का, और ये बेसिकली ये बता रहा है कि ये लाइन जो है ब्राउज़र में एग्जीक्यूट नहीं होगी। अब एग्जीक्यूट नहीं होगी तो यहाँ से आप इसको रिमूव करें तो भी एक ही बात है, मगर क्योंकि ये लिखी हुई है तो आप कल को वापस आके इसमें कोई चेंज कर सकते हैं और मे बी आपको लगे कि चीज़ यूज़फुल है। तो इसको समझने के लिए अपना पुराना जो कोड है हम इसमें नहीं अपनी चीज़ें करते, बल्कि एक न्यू फाइल सेव कर लेते हैं, कंट्रोल शिफ्ट एस, और इसी फाइल को दूसरी फाइल बना के नाम रख लेते हैं कमेंट्स और इसको सेव कर लेते हैं। तो अब हमारे पास ये कमेंट्स डॉट एच टी एम एल की फ़ाइल है। हम सारा कोड यहाँ से रिमूव करते हैं। लेट्स से हम यहाँ पे एक वेरिएबल बनाते हैं अगेन नेम्स का, और यहाँ पे हम आ, कह देते हैं, बल्कि नेम का एक बनाते हैं, सिंगल वेरिएबल लेते हैं और इसमें हम एक नाम दे देते हैं अहमद। नाउ अहमद को प्रिंट करने के लिए हमें पता है कंसोल डॉट लॉग और इसमें हम यहाँ लिख देंगे नेम। तो कंट्रोल एस, इस विंडो को क्लोज़ करते हैं, मिनिमाइज़ करते हैं, ब्राउज़र में खोलते हैं अपना कमेंट्स डॉट एच टी एम एल। अब जैसे ही हम इंस्पेक्ट करेंगे, राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट कर सकते हैं या फिर आप कंट्रोल शिफ्ट आई दबा सकते हैं फॉर शॉर्टकट की। कंसोल में आप देखेंगे अहमद ही प्रिंट कर रहा है। बट अगर जैसे ही मैं यहाँ पे दो स्लैशेस लगाता हूँ तो आप ये देखें ये चीज़ ग्रीन कलर में कन्वर्ट हो गई है और ये डीएक्टिवेट हो गई है। अब मैं कंट्रोल एस करता हूँ, ब्राउज़र की विंडो में रिफ़्रेश करता हूँ तो आप देखेंगे यहाँ पे वो चीज़ प्रिंट नहीं हो रही because this this line is not being executed. Now ये जो कमेंट है ये कहलाता है सिंगल लाइन कमेंट। अगर आपको आपके पास एक और कोई लाइन होती, लेट्स से एक और आप वेरिएबल बना रहे थे एज का और आपने उसमें लिख दिया व्हाटएवर, और यहाँ पे अगर आप चाहें कि ये लाइन भी ना चले तो आप इसको भी अगेन कमेंट कर सकते हैं और इस तरह जितनी लाइन आप कमेंट करना चाहें कमेंट कर सकते हैं, जो कि लाइन डिसेबल हो जाएंगी, रन नहीं होंगी ब्राउज़र में। बट अगर आपके पास बहुत ज़्यादा लाइंस हों, सही है, जिस तरह अगर हम एक नेम का वेरिएबल बनाया हुआ है हमने और हम एक और वेरिएबल बना लेते हैं एज का और मार्क्स का, तो ये देखें अब हमारे अब हमारे पास जो है ये लाइन जो है तीन हो गई हैं।
और यहाँ पे तीन लाइंस को कमेंट करने के लिए हमें तीन बार ये स्लैशेस लगाने पड़ेंगे ताकि ये वर्क ना करें। बट अगर हम चाहें कि हम कमेंट ऐड करें और तीनों लाइन कमेंट्स हो जाएं, उसके लिए हम यूज़ करते हैं multi line comments. Multi line comments ऐसे काम करती है कि आपने दो स्लैशेस लेने हैं और उन दोनों के बीच में दो एस्टेरिस्क लगाने हैं। अब जो कुछ भी इसके अंदर आप लिखेंगे वो कमेंट हो जाएगा। तो मैं यहाँ से इसको रिमूव करके नीचे ले जाता हूँ। तो आप देखें जो भी इसकी बॉडी के अंदर है मल्टी लाइन कमेंट की वो रन नहीं होगा। तो हम पेज को रिफ़्रेश करके देखते हैं ब्राउज़र में और देखें कुछ भी रन नहीं हो रहा। और जैसे ही मैं इस कमेंट को यहाँ से हटाता हूँ, वापस यहाँ रख लेता हूँ, तो आप देखें ये वापस इनेबल हो गए हैं, कलर चेंज हो गया है और ये ब्राउज़र में भी रन होंगे अगर हम इनको प्रिंट करवा के देखना चाहें। तो हम यहाँ पे नेम प्रिंट करवा लेते हैं इन दिस केस। तो आप ये देखें ये दोबारा से काम कर रहे हैं। तो अगर आप मल्टी लाइन यूज़ करना चाहें वो भी यूज़ कर सकते हैं, और सिंगल लाइन अगेन यूज़ करना चाहें तो सिंगल लाइन भी यूज़ कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू योर वर्क, और वो चीज़ फिर इनेबल नहीं होगी आपके ब्राउज़र में रन होने के लिए। और इस तरह आपका कोड भी सेफ रहेगा, लिखा हुआ होगा, और जब आप चाहें कोई भी इसमें चेंज अपना कर सकते हैं।
इससे पहले कि गुर्बत से बर्बाद हो जाओ, कोशिश है मेरी कि तुम भी आज़ाद हो जाओ।